अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं Arzoo Ansari इस नए वीडियो में तहे दिल से आपका इस्तकबाल करती हूँ। तो आइए बिना ज़्यादा बात के शुरू करते हैं आज का वीडियो। पिछले एपिसोड का सवाल, सबसे पहले खेती का काम किसने किया? आपके ऑप्शन थे ये, ए हजरत शीश अलैहिस्सलाम, बी हजरत आदम अलैहिस्सलाम, सी हजरत मूसा अलैहिस्सलाम, डी हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम। और माशाअल्लाह आप लोगों ने सही जवाब दिए थे। सही जवाब है बी हजरत आदम अलैहिस्सलाम। और जिन्होंने सबसे पहले comment में जवाब दिया है उनका नाम है मोहम्मद तारिक आजमी। तो मोहम्मद तारिक आजमी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया comment में सबसे पहले जवाब देने के लिए। औरत को गैर महरम अजनबी मर्द का झूठा खाना कैसा है? आपके ऑप्शन ए गुनाह है, बी जायज है, सी जायज नहीं, डी मकरूह है। और आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है डी मकरूह है। अगर मालूम हो ये फला मर्द का जूठा है तो बतौर तलज्जुज औरत के लिए उसका खाना पीना मकरूह और नाजायज है। इसी तरह अगर मर्द को मालूम है फला औरत का झूठा है तो उसे भी लज्जत के तौर पर खाना पीना दुरुस्त नहीं। और अगर मालूम ना हो जूठा किस मर्द का है या किस औरत का है या लज्जत के तौर पर इस्तेमाल ना करे तो कोई हर्ज नहीं। मर्द को अजनबी औरत का झूठा और औरत को अजनबी मर्द का झूठा मकरूह है। जौजा व महरम के झूठे में हर्ज नहीं। कराहत इस सूरत में है जबकि तलज्जुज के तौर पर हो, और अगर तलज्जुज मकसूद ना हो बल्कि तबर्रुक के तौर पर हो, जैसा कि आलिम बाअमल और बाशरा पीर का झूठा उसे तबर्रुक समझकर लोग खाते पीते हैं, इसमें कोई हर्ज नहीं। क्या Sohar ka naam lene se Nikaah टूट जाता है? आपके ऑप्शन ए Nikaah नहीं टूटेगा, बी Nikaah टूट जाएगा, सी मकरूह है, डी जायज नहीं। और आपका वक्त शुरू होता है अब। सही जवाब है सी मकरूह है। Sohar ka naam lene se Nikaah बिल्कुल नहीं टूटता है। हाँ ये है बेजरूरत शौहर का नाम लेना यह खिलाफ अदब और मकरूह है, जैसा कि बाप को नाम लेकर पुकारना मकरूह व खिलाफ अदब है। बाहर शरीयत में है बाप को उसका नाम लेकर पुकारना मकरूह है, ये अदब के खिलाफ है। इसी तरह औरत को ये मकरूह है शौहर का नाम लेकर पुकारे। बाज़ जाहिलों में ये मशहूर है, औरत अगर शौहर का नाम ले तो Nikaah टूट जाता है। ये गलत है। शायद इसे इसलिए गढ़ा हो, तलाक हो जाएगी, इस डर से शौहर का नाम ना लेगी। नाजरीन, अब वक्त आ गया, तैयार हो जाइए। मुझे आप तमाम लोगों से इस सवाल का सही जवाब comment बॉक्स में चाहिए। आप लोग इस सवाल का सही जवाब comment में देकर जाना, मैं आप तमाम लोगों की comment चेक करूंगी। सबसे पहले कौन से नबी तशरीफ़ लाए? आपके ऑप्शन ए हजरत आदम अलैहिस्सलाम, बी हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम, सी हजरत सुलेमान अलैहिस्सलाम, डी हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम। और नाजरीन, इसका सही जवाब मैं आप लोगों को नहीं बताऊंगी, बल्कि इसका सही जवाब आप लोग मुझे comment करके बताएं। उम्मीद होगी आपको ये वीडियो पसंद आए। हमें Instagram पर भी फॉलो करें, हम अच्छे अच्छे पोस्ट डालते रहते हैं, लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है।